सब्सक्राइब कर लीजिए हमारा YouTube channel the front और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन जरूर लीजिए।
नमस्कार, मैं हूं विवेक प्रकाश और आप देख रहे हैं The Front. दिसंबर के महीने में आपका मोबाइल बिल ऑलरेडी बढ़ चुका है, यानी कि मोबाइल बिल महंगा हो चुका है। दूध के दामों में पिछले छः महीने में दो बार बढ़ोतरी की जा चुकी है और इन दो बार में लगभग सात रुपए तक की बढ़ोतरी दूध की कीमतों में हो चुकी है। और अब सरकार ने यह फैसला लिया है कि जो जीवन रक्षक दवाइयां हैं, यानी लाइफ सेविंग मेडिसिन है, ऐसी 21 दवाइयों की कीमत में बढ़ोतरी की जाएगी। जी हां, और ये बढ़ोतरी लगभग 46 से 50 प्रतिशत तक की हो सकती है। आपको बता दें कि जीवन रक्षक दवाइयों की कीमतों को निर्धारित करने के लिए एक संस्था बनाई गई थी 2013 में। इस संस्था का नाम है एनपीए, एनपीपीए। ये संस्था सिर्फ इस वजह से बनाई गई थी ताकि दवा कंपनियां अपनी दवाइयों की कीमतों में ज़्यादा बढ़ोतरी ना कर सकें या अनियंत्रित तौर पे ये कीमतें ना रहें और उनको नियंत्रित करके सरकार रखे ताकि गरीब से गरीब आदमी तक ये जीवन रक्षक दवाइयां पहुंच सकें। लेकिन उसी एनपीए ने, एनपी, एनपीपीए ने अब ये फैसला लिया है और पहली बार ये फैसला लिया है कि इन जीवन रक्षक दवाइयों की कीमतों में बढ़ोतरी की जाएगी। ऐसी 21 जीवन रक्षक दवाइयां हैं जिनकी कीमतों में बढ़ोतरी करने जा रही है सरकार। और आपको बता दें कि ये 21 तरह की जो लाइफ सेविंग मेडिसिन है, इसमें विटामिन सी की गोली है, इसमें हार्ट अटैक की दवाई है, इसमें लेप्रोसी की मेडिसिन है, इसमें जो टीबी के लिए वैक्सीन दी जाती है बीसीजी की वो है, पेनिसिलिन है और कई तरह की एंटीबायोटिक दवाइयां हैं, एंटीबायोटिक्स हैं, जिनकी कीमतों में 46 से 50 प्रतिशत तक की बढ़ोतरी जल्दी ही आपको देखने को मिल सकती है। अब सवाल यह है कि जिस संस्था को बनाया गया था कि वो दवाइयों की कीमत को कंट्रोल में रखे, आखिर उस संस्था ने ऐसा निर्णय क्यों लिया कि कंट्रोल करने के बजाय दवाइयों की कीमत में बढ़ोतरी की जाए। उसके पीछे जो तर्क दिए जा रहे हैं वो ये है कि भारत दरअसल 60% अपना रॉ मटेरियल मेडिसिन का दूसरे देशों से, खास करके चीन से लेता है। और एपीआई, जो टेक्निकल भाषा में अगर इसको कहें एपीआई, एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स, इसका 60% पार्ट जो है वो चीन से लेना पड़ता है। और पिछले साल इनके इस रॉ मटेरियल को लेने में भारत की दवा कंपनियों को 250 से 300% तक ज़्यादा पैसे खर्च करने पड़े थे। ऐसे में इन मेडिसिन कंपनियों के पास कोई ऑप्शन नहीं था कि वो दवाइयों के प्रोडक्शन को कम कर दें, और यही हुआ जिसकी वजह से मार्केट में दवाइयों की किल्लत हो गई और चूँकि ये जीवन रक्षक दवाइयाँ हैं, जीवन बचाने वाली दवाइयाँ हैं, इनकी किल्लत अगर मार्केट में होती है तो लोगों तक कम पहुंचेगी और लोगों की जान को खतरा हो सकता है। इस वजह से सरकार ने ये निर्णय लिया है कि इन दवाइयों की कीमत में बढ़ोतरी की जाए ताकि दवा कंपनियां इनके प्रोडक्शन को कम ना करें, रोके नहीं और हर आदमी तक देश के जिसको जो भी ज़रूरतमंद है उस तक ये दवाइयाँ पहुंचती रहें। लेकिन बात आपसे जुड़ी है और जिस तरीके से महंगाई बढ़ती जा रही है एक एक चीज़ों को लेकर के, उनमें अगर इन दवाइयों की कीमत बढ़ती है तो आपकी जेब पर भारी असर पड़ने वाला है और ख़ास करके जो असर दिखेगा वो दिखेगा बुजुर्गों पर और बच्चों पर, क्योंकि इस तरह की जो दवाइयाँ होती हैं वो ख़ास तौर से बुजुर्गों और बच्चों के लिए बेहद ज़रूरी होती हैं। बुढ़ापे में चूँकि उम्र बढ़ती है और उम्र बढ़ने के साथ बीमारियां बढ़ती हैं और ये जितनी दवाइयां हैं किस तरह की, ये सब उसी तरह की दवाइयां हैं। हार्ट अटैक की दवाइयां हैं, शुगर की दवाइयां हैं। तो आप तैयार रहिए, जल्दी ही इन दवाइयों की कीमत में बढ़ोतरी होगी और आपकी जेब ढीली होने वाली है। धन्यवाद।